तूर दुनिया से गम का अंधे राह हो जाए, एक ज़रा तेरे चमकने से उजाला हो जाए, मैं मेयो कॉलेच, मेरे मैदान जो तुम्हारे मैदान है, बेसबरी से तुम सबके लोटने की राह देख रहे हैं। मार्च से नवंबर आ गया है, मैं रोज तुम्हें मैदानों में खेलते हुए सूचता हूँ, याद करता हूँ वो पल, जब तुम्हारी आवाजों के बीच, मेन बिल्डिंग के घंटे की आवाज भी खो जाती थी। खाली सिर्फ मैदान ही नहीं हुए हैं। खाली है वो एमफि थियेटर, एकेडमिक ब्लॉक, हाउसे, कॉरिडोज, मैस और मेयो का हर वो कोना, जहां से तुम सब की एक साथ गुंजती को मेयो की आवाज को सोचते हुए, मेरा सर फक्र से उठा रहता है। पच्रंगा पहने महीनों बीद गए हैं। तुम मेयो में लोटोगे, तभी मेयो के पच्रंगे में रंग आएंगे और वो अपने गर्व से लहराएगा। मैंने पंदरा अगस्त के दिन तुम्हारी कदमताल को याद किया। मेरे उन गर्वीले घुरसवारों को भी, जिनके आते ही पूरे माहौल में जबरतस्त जुनून आ जाता है। ओमान, जूनियर स्कूल और जोशीले युवा विद्यार्थियों की आत्मविश्वासी प्रस्तुतियों को भी मैंने याद किया। हाउसेस के सामने से गुजरते हुए, मुझे तुम सब का मुस्कुराना और बातोनी सा शोर महसूस होता है। जुनियर स्कूल से गुजरते हुए, मुझे मेरे सबसे छोटे बच्चे याद आते हैं। कुछ नए बच्चों से तो मैं अभी मिला भी नहीं हूँ, मैं उनका भी बहुत स्वागत करता हूँ। खाली सडकों को देखकर सीनियर हाउस के बच्चों के आत्मविश्वासी समूव याद आते हैं, जिन में मुझे विश्व नित्रित्व की शमता रखने वाले युवा दिखाई देते हैं, और मेरा सीना एक बार फिर गर्व से चोड़ा हो जाता है। मैं आज के समय की सभी चुनौतियों के लिए खुद को तयार रखते हुए अपनी दोनों पाहें फैला कर तुम सब का पूरी सुरक्षा और प्रेम से स्वागत करता हुआ मिलूँगा। जैसे ही तुम में गेट पर पहुचोगे, मुझे ठीक सामने इंतजार में खड़ा पाओगे। पचरंगा खुले आकाश में लहराने के लिए तुम्हारे इंतजार में हैं। तुम्हारा अपना मियो कॉलेज।